श्री शिवाय नमस्तभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि 14 जनवरी 2022 को makarsankranti का पावन त्यौहार आने वाला है। तो आप सभी लोग अपने घरों में लड्डू को बनाना शुरू कर दीजिए और आज हम आपको एक ऐसा उपाय बताने वाले हैं जो कि सिर्फ आपको makarsankranti के दिन ही करना है, जिस उपाय को करने से आपके घर में धन की जो कमी हो रही होगी ना, वो पूरी हो जाएगी। धन नहीं घर में रुक रहा होगा वो भी रुकने लगेगा। आपके घर में जो व्यापार चलाते होंगे उनका व्यापार सही से नहीं चल रहा होगा तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। यह उपाय बहुत ही अचूक है। देखिए, जो भी उपाय होते हैं, कुछ कुछ उपाय ऐसे होते हैं जो कि कुछ विशेष दिनों पर ही किए जाते हैं, पर उन उपायों को किए जाने के बाद उनका जो फल होता है वो हमें बहुत ही जल्द मिलता है और ऐसा फल मिलता है कि हम अपने मुंह से खुद बोल पड़ते हैं कि हाँ, हमने इस उपाय को किया था तो उसी का फल हमें आज मिल चुका है। हमने जो अपनी मनोकामना के साथ इस उपाय को किया था वह मनोकामना हमारी पूरी हो गई है। ठीक है, तो अगर आपके घर में व्यापार नहीं चल पा रहा है, व्यापार सही से नहीं चल रहा है, धन प्राप्ति नहीं हो रही, घर में पैसा नहीं आता है, तो उस जगह पर आप इस उपाय को कीजिए। makarsankranti के दिन करीब दोपहर के समय करना है। वो समय क्या है अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आप पहले उपाय सुनिए। आपको करना क्या है, आपको करना है थोड़ी सी तिली ले लेना है, थोड़ी सी, कितनी भी हो, थोड़ी सी तिली ले लेना है, काली तिली। ठीक है, ध्यान रखिए काली तिली लेना है, सफ़ेद नहीं लेना है। थोड़ी सी काली तिली लेना है। थोड़ी सी काली तिली लेने के बाद आपको एक बमूल का कांटा लेना है, जो मतलब पतली पतली जिनकी पत्तियाँ होती हैं ना, मतलब आपने देखा होगा कहीं कहीं कांटे के पेड़ उगे रहते हैं, तो आपको एक बमूल का कांटा लाना है। ठीक है, आप थोड़ा ज़्यादा भी ला सकते हैं पर एक ही चाहिए हमें इस उपाय के लिए, एक बमूल का कांटा ले आइए। ठीक है, उसके बाद पांच पत्तियां किसी भी पेड़ की, किसी भी पेड़ की, कोई भी पेड़ हो, ठीक है, बेलपत्री, पीपल का, किसी भी पेड़ की पांच पत्तियां आपको लेकर आना है। ठीक है, पीपल वगैरह की मत लाइएगा, बस आप ध्यान रखिए किसी भी पेड़ की पांच पत्तियां आपको ले आना है। ठीक है, अब यह पांच पत्ती और एक बमूल का कांटा और थोड़ी सी काली तिल्ली को आपको अपने हाथ में रखना है। ठीक है, मतलब दोनों हाथ में रख लीजिए, एक ही हाथ में बन जाएंगे, थोड़ी थोड़ी मात्रा में ही लेना है आपको ये सब, तो अपने हाथ में रख लीजिए। अब अपने हाथ में रखने के बाद अब आपको इसको अपने पूरे घर में से घुमाना है। ठीक है, अगर पूरे घर में से नहीं घुमा सकते, मतलब जैसे कि भाई आपका व्यापार है, आपकी दुकान है, आपकी शॉप है, तो आपको यह उपाय घर में नहीं करना है, आपको यह उपाय करना है आपकी दुकान में, आपकी शॉप में। ठीक है, जहाँ से आपका व्यापार चलता हो, जहाँ से आपकी शॉप चलती हो, उस जगह पर आपको इस उपाय को करना है। अगर यह कुछ भी नहीं है, दुकान वगैरह कुछ नहीं है, शॉप नहीं है, आपके मतलब घर से जो है जॉब वगैरह पे जाते हैं, तो आप इस उपाय को अपने घर में कर सकते हैं। ठीक है, अब इन तीनों ही चीज़ों को अपने हाथ में रखकर जो है आप उस जगह पर एक बार घुमा के, मतलब स्पर्श कराइए उस जगह का जहाँ पर आपका धन आना है, जहाँ से आपका धन आता है। ठीक है, जैसे कि आपकी दुकान है तो वही दुकान की पूरे कोने कोने में आप लोग घुमाइए, एक चक्कर पूरा दुकान का लगाइए ये इन तीनों चीज़ों को अपने हाथ में रखते हुए। ठीक है, बस एक चक्कर ही लगा लीजिए भगवान का नाम लेकर। कौन से भगवान का नाम लेकर? अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर। एक और बार सुन लीजिए, अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर आपको ये एक पूरा अपनी दुकान में लेकर इसे घूमना है। ठीक है, अवधूतेश्वर महादेव, बार बार बोल दिया, अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर ही आपको इन तीनों चीज़ों को अपने हाथ में लेकर अपनी पूरी दुकान में या जहाँ पर आपका व्यापार चलता हो उस पूरी जगह पर लेकर इसे एक चक्कर लगा लेना है, घूम लेना है वहाँ पर, ठीक है। और अगर आपका मतलब दुकान वगैरह नहीं है तो आप इस उपाय को घर में कर सकते हैं, इससे आपके घर में धन आएगा, ठीक है। अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेकर आप इन तीनों ही चीज़ों को अपने हाथ में रखकर अपने पूरे घर का जो है स्पर्श करा रहे हैं, पूरी जगह पर घूम ले, कहने का मतलब ये है, ठीक है। अब घूमने के बाद अब इन तीनों चीज़ों को आपको क्या करना है, अवधूतेश्वर महादेव का नाम अवश्य लीजिएगा, ठीक है, तभी ये उपाय आपके ऊपर काम करेगा। अब आपको करना क्या है, ये तीनों ही चीज़ लेकर आपको जाना है कहाँ पर, ध्यान से सुनिए, किसी भी चौराहे पर, ठीक है। उसी समय चले जाइए जब आप इस उपाय को कर रहे हैं, किसी भी चौराहे पर बीच में जाना और फेंक आना है, ठीक है। वहाँ पर अगर चौराहे पर ना जा सकें तो आपको कहाँ पर जाना है, बहते हुए पानी में इसको प्रवाहित कर देना है, ठीक है। वहाँ पर भी ना जा सकें तो किसी भी पीपल की पीपल, पीपल के पेड़ के नीचे इसे वहाँ पर रखाइए, बस इतना काम करना है। और इसके बाद आप देखेंगे कि भाई आपका जो भी काम होगा ना वो बहुत ही जल्द पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो कीजिए इस उपाय को और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।